तो फ्रेंड्स इस वैकेंसी को अच्छे से समझ लीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी ये वैकेंसी, क्योंकि कुछ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो अक्सर उनकी शिकायत होती है कि उनके लिए कोई जॉब नहीं आती है, और आती भी है तो मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल प्रोसेस रहता है। तो यहाँ पे बहुत ही आसान प्रोसेस रहने वाला है और कुछ ज़्यादा कुछ मांगा भी नहीं गया है। अच्छे से समझ लीजिएगा, सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और फ्रेंड्स ये वैकेंसी सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन आप देख लीजिए कि सबसे ज़्यादा डिमांड मतलब कम वैकेंसी लोग कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए वैकेंसी नहीं आती है और कंप्यूटर साइंस वालों के लिए कोई सरकारी वैकेंसी नहीं आती है, तो ये वैकेंसी आपके लिए आ गई है। लेकिन फ्रेंड्स इस वैकेंसी को अच्छे समझने से पहले मैं आपको एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बता दूं जो मार्केट में एक नया एप्लीकेशन आया उसके बारे में। तो फ्रेंड्स मार्केट में एक ज़बरदस्त एप्लीकेशन आया है और वो भी देश की सबसे बड़ी कंपनी अनअकैडमी की तरफ से, और जिसका नाम है फ्रेंड्स nextlevel। और यहाँ पे फ्रेंड्स अभी ये बिल्कुल नया है, जिस कारण से आपका कंपटीशन बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है, और वो भी कंपटीशन कोई एग्जामिनेशन वाली कंपटीशन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, बस आपको गेमिंग करना है और उसी के अनुसार अगर आप जितना अच्छा गेम खेलते हैं, जितना अच्छा स्कोर आपका रहता है गेम में, उसके अनुसार आपका जो प्रोफाइल है वो बूस्ट हो जाएगा और जो बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं उसके अंदर आपकी जॉब आसानी से लग सकती है। और बड़ी बात है फ्रेंड्स कि अभी एक बहुत बड़ी लीग स्टार्ट होने वाली है 11 मार्च से। यहाँ पे फ्रेंड्स बड़ी-बड़ी कंपनीज आपको जॉब देगी अगर आप अच्छा करते हैं तो, और अगर आप टॉप 100 में भी आ जाते हैं, टॉप 100 के अंदर भी, तो आपको यहाँ पे अच्छी खासी प्राइजेस मिल जाएगी। जैसे कि फ्रेंड्स आपका मैकबुक हो गया, आईफोन हो गया, आईपैड हो गया और अमेजन गिफ्ट वाउचर जैसे प्राइजेस आपको मिल जाएंगे। इस लीग में फ्रेंड्स एक तरफ आप खेल रहे होंगे और दूसरे तरफ आपका कंप्यूटर खेल रहा होगा। दोनों को फ्रेंड्स स्क्रीन पे क्वेश्चंस दिखाए जाएंगे और 30 सेकेंड का टाइम मिलेगा, और जो उस टाइम के अंदर जितना बेटर परफॉर्म करे। अगर आप किसी कारण से हार जाते हो या फिर आपका स्कोर कम आता है तो आपकी रैंकिंग कम हो जाएगी, लेकिन उससे बचने के लिए आप पावर अप्स का इस्तेमाल कर सकते हो। और पावर अप्स में फ्रेंड्स कुछ रखा नहीं है, बस अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दो। आप जितना ज़्यादा शेयर करोगे आपका रैंक उतना अच्छा हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, बिना देर किए हुए अभी डाउनलोड करिए और इस ऐप का फ़ायदा उठाइए। बिल्कुल नया ऐप है तो फ़ायदा ज़रूर मिलेगा ही मिलेगा। तो फ्रेंड्स हम लोग वापस आ चुके हैं, अब अच्छे से इसको समझते हैं। ये vacancy friends government of India Bharat सरकार की तरफ से निकाली गई नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर की तरफ से। आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा, सिलेबस का भी आपको पैटर्न दिखा दिया जाएगा, क्या कुछ पूछा जाने वाला है। अच्छे से बस वीडियो में बने रहिएगा। पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा डेली जॉब अपडेट्स के लिए, और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, अच्छी लगेगी तो ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं बता दूं आपको, सबसे पहले डेजिग्नेशंस यहाँ पे दिया हुआ है, तीन डेजिग्नेशन आप देख सकते हैं, साइंटिस्ट बी ग्रुप ए और scientific officer engineer S B group B. और ये पहला जो पोस्ट है फ्रेंड्स वो लेवल 10 का है। यहाँ पे स्टार्टिंग सैलरी आपकी सत्तर हज़ार या अस्सी हज़ार के आसपास से स्टार्टिंग रही रहने वाली है। और टोटल वैकेंसी यहाँ पे 71 पोस्ट है, 71 सीटें हैं। आप अपनी कैटेगरी के अनुसार देख सकते हैं, यहाँ पे बताया हुआ है कि किस कैटेगरीज में कितनी सीटें अवेलेबल हैं, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट है friends, scientific officer engineer S B group B, ये लेवल सेवन की वैकेंसी है। यहाँ पे भी आपको साठ हज़ार प्लस ही स्टार्टिंग आपके रहने वाली है सैलरी। 196 टोटल सीटें हैं, एक सौ छियानवे, और अपनी कैटेगरीज के अनुसार आप देख सकते हैं S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए कितनी सीटें हैं, ठीक है। नेक्स्ट पोस्ट है फ्रेंड्स यहाँ पे scientific technical assistant group B, ये लेवल सिक्स की वैकेंसी है, लगभग पचास हज़ार या साठ हज़ार के आसपास यहाँ पे भी सैलरी स्टार्टिंग में आपको मिल जाएगी। और धीरे धीरे ये जितनी वैकेंसियाँ हैं फ्रेंड्स इसमें प्रमोशन होता रहता है टाइम टू टाइम, और बाकी जो सुविधाएं गवर्नमेंट की वो सारी सुविधाएं आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। और ये परमानेंट वैकेंसी है, सबसे बड़ी बात है। यहाँ पे बड़ी संख्या में सीट है, तीन सौ इकतीस सीटें आप देख सकते हैं, थ्री थर्टी वन, और बाकी जो आपको कैटेगरी वाइज है वो दिख रही होंगी, तो अपने कैटेगरी के अनुसार आप लोग देख लीजिएगा। और देखना क्या है, बड़ी संख्या में वैकेंसी है, अप्लाई ज़रूर करिएगा, क्योंकि इंतज़ार तो आप लोग बहुत करते हैं कि हमारे लिए वैकेंसियाँ नहीं आती हैं, और आई है तो मुझे लगता है कि जो भी लोग वीडियो देख रहे होंगे इसका फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे। अभी मैं क्वालिफिकेशन बता दूं कि फॉर साइंटिस्ट बी के लिए जो मांगा गया है क्वालिफिकेशन, और pass in bachelor degree in engineering और बैचलर इन टेक्नोलॉजी और department of electronics and accreditation of computer course B level और associate member of institute of engineers और graduate institute of electronics and telecommunication engineering और master degree in science MSc और master degree in computer application और master degree in engineering technology M Tech, master degree in philosophy M Phil in the field of mention below, ठीक है। तो जो लोग भी ये ऑलरेडी कर चुके हैं और अप्लाई करना चाहते हैं शानदार वैकेंसी में कर सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो भी हैं कैंडिडेट, उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। और यहाँ पे master degree in science MSc भी जिनके पास है उनके लिए भी अच्छी चीज़ रहने वाली है। इलेक्ट्रॉनिक्स या कंप्यूटर साइंस से जिनके पास भी है वो लोग कर सकते हैं। अब यहाँ पे बताया हुआ है कि सब्जेक्ट कौन सा रहना चाहिए। ऊपर तो आपको डिग्री का नाम था कि बीटेक है, एमएससी है, ये सारी चीज़ें चलेंगी, लेकिन सब्जेक्ट कौन सा आपका रहना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स है या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है या कंप्यूटर साइंस है या कम्युनिकेशन है आपका केवल, या फिर computer and network security है, कंप्यूटर एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर सिस्टम है, और आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, मैनेजमेंट है, इंफॉर्मेटिक्स है, computer management, cyber law, electronics and instrumentation, इतनी सारी जो ब्रांचेज हैं ये लोग एलिजिबल हैं। सेकंड जो पोस्ट है फ्रेंड्स आपका for scientific officer engineer S B and scientist technical assistant A के लिए, यहाँ पे आपको बताया गया कि एम एस सी डिग्री या फिर एम एस या एम सी ए या बी ई बी टेक होनी चाहिए आपका। नीचे जो यहाँ पे ब्रांचेस बताए गए हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन में या फिर कंप्यूटर साइंस में या फिर कंप्यूटर एंड नेटवर्किंग सिक्योरिटी में, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में, सॉरी सॉफ्टवेयर सिस्टम में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या इंफॉर्मेटिक्स में, ठीक है। इतनी होनी चाहिए आपकी क्वालिफिकेशन, तब आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छी और ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी आप लोग के लिए रहने वाली है, तो ज़रूर अप्लाई करिएगा। एज की बात करें फ्रेंड्स तो आपका जो चार अप्रैल 2023 को आपकी मिनिमम जो एज है वो आपकी कितनी रहनी चाहिए, सॉरी मैक्सिमम एज, वो आप देख लीजिए यहाँ पे। अगर आप जनरल और ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो थर्टी से ज़्यादा आप हैं तो नहीं आप एप्लीकेबल हैं। एस सी एस टी में थर्टी फाइव ईयर तक भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ओ बी सी में थर्टी ईयर तक, और डिसेबल कैंडिडेट है तो फोर्टी ईयर तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे कि मैंने बताया कि आपको अपना एज कैलकुलेट करना है चार चार दो हज़ार तेईस को, और वही लास्ट डेट भी है अप्लाई करने का। तो लास्ट डेट का आप लोग इंतज़ार मत करिएगा, अप्लीकेशन शुरू हो चुके हैं ऑलरेडी, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा ब्रांचेस जो भी हैं इलेक्ट्रॉनिक्स और कंप्यूटर साइंस वाले वो already private sector, IT sector वगैरह में प्राइवेट jobs करते हैं, इतना ध्यान नहीं देते हैं। तो जो लोग भी यहाँ पे ध्यान देंगे उनको फ़ायदा ज़रूर होने वाला है। यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह बताया हुआ है, और नीचे फ्रेंड्स आपको जो इसका फ़ी कितना लगने वाला है, तो कैटेगरी वाइज आपको बता दें एस सी एस टी और डिसेबल कैंडिडेट के लिए कोई फ़ी नहीं लग रही है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहीं जनरल और ओबीसी के लिए यहाँ पे आठ सौ रुपये आपको लग जाएंगे, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो जो सबसे पहला जो आपका पोस्ट था उसमें आपका एग्जामिनेशन भी होगा, और एग्जामिनेशन में जो लोग क्वालिफाई करेंगे वो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है। और वहीं साइंटिफिक बी, साइंटिफिक ऑफिसर नीचे वाला जो पोस्ट है इसमें फ्रेंड्स आपका बस केवल एक रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है, जिसके अंदर फ्रेंड्स आपका बस आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं for scientific B and scientific officer engineer S B के लिए only shortlisted candidates based on who have qualified written examination shall be called for interview, ठीक है। ये साइंटिस्ट बी वाले के लिए। और वहीं नीचे जो है आपका साइंटिफिक टेक्निकल असिस्टेंट के लिए ऑलरेडी यहाँ पे बताया गया है कि केवल जो लोग एग्जामिनेशन पास कर जाएंगे उनका हो जाएगा। और ऊपर वाले में फ्रेंड्स पंद्रह नंबर आपका इंटरव्यू के लिए भी रखा गया है पहले नंबर पोस्ट के लिए, ठीक है। और बाकी अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह कैसे होगा वो सारी चीज़ें बताई गई हैं। और मैं आपको अब सिलेबस का पार्ट बता दूं कि यहाँ पे देखिए सिलेबस फॉर आपको साइंटिस्ट बी के लिए पहले यहाँ पे दिया हुआ है, और उसके बाद नेक्स्ट जो पोस्ट है फ्रेंड्स आपका टेक्निकल असिस्टेंट ए और engineer S B and scientific के लिए जितनी पोर्शंस हैं क्या क्या आपको पढ़ना है, probability and statistics, digital computer principles, computer organisation and architecture. तो आप लोग इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से होंगे तो ये सारी चीज़ें आप लोग को पता ही होंगी, ठीक है। ये पीडीएफ वगैरह जो भी है और इससे ज़्यादा भी बहुत सारी अपडेट्स हम लोग टेलीग्राम में डालते रहते हैं, तो telegram channel को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो और आप लोग जल्दी से जल्दी अप्लाई करके government job में जा सकें और अपना भविष्य सुधार सकें फ्रेंड्स, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए जॉब वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।